नमस्कार, आप देख रहे हैं technical Sainiji YouTube channel. ज्ञान बांटने से बढ़ता है और इस चैनल पर आपको हमेशा कुछ नया सीखने को मिलता है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आपके YouTube channel पर जो वीडियो आप अपलोड करते हैं उस चैनल का कोई भी टाइटल डालकर YouTube के सर्च में सर्च करता है तो आपका वीडियो टॉप पे कैसे आएगा। सर्च करते ही ऊपर 1 2 3 नंबर पर आपका वीडियो दिखना चाहिए और ये कैसे दिखा सकते हैं, तो इसके लिए जब वीडियो को आप अपलोड करते हैं अपने चैनल पर तो उस समय विशेष बातें ध्यान में रखनी चाहिए। टाइटल, टैग, डिस्क्रिप्शन कैसे डाल सकते हैं, इसके लिए विशेष तरीका होता है। उसी तरीके को फॉलो करके आप अपने चैनल पर वीडियो अपलोड करेंगे तो निश्चित रूप से आपके जो वीडियोस होंगे वो सर्च में टॉप पर आने लगेंगे और सर्च में टॉप पर आएंगे तो निश्चित रूप से आपका अगर नया चैनल है और व्यूज़ शुरुआत में अगर अच्छे नहीं आ रहे हैं, क्योंकि सब्सक्राइबर्स कम होते हैं तो व्यूज़ बहुत धीरे धीरे आपका चैनल ग्रो करता है। इसलिए हो सकता है कि आने वाले 2-3 महीने में, 6 महीने में आपके उस वीडियोस पर व्यूज़ बहुत ज़्यादा आ जाएंगे जिन्हें देखकर आप खुश हो जाओगे, अगर आपका वीडियो सर्च में टॉप पर आ रहा है तो। अगर सर्च में ही नहीं आता है तो फिर उस पर भविष्य में व्यूज़ आने की संभावना नहीं रह पाती है। तो चलिए इस वीडियो में हम सीखते हैं कि किस तरीके से आपको वीडियो अपलोड करना है जिससे कि आपका वीडियो सर्च में टॉप पर आ सके। लेकर चलता हूं आपको मोबाइल स्क्रीन पर और मोबाइल पर ही बढ़िया से जूम करके एक वीडियो अपलोड करके आपको दिखाता हूं और आपको भी सिखाता हूं किस तरीके से आप अपने video ko search में टॉप पर ला सकते हैं।
देखिए दोस्तों, अब हम मोबाइल स्क्रीन पर आ चुके हैं और मोबाइल से ही हम एक वीडियो अपलोड करेंगे। और वीडियो को अपलोड करते टाइम में हमें किस तरीके से टाइटल टैग लगाना चाहिए जिससे कि वीडियो सर्च में टॉप पर आए। तो एक वीडियो मैंने यहाँ पर एडिट करके रेडी कर लिया है, अपलोड करने के लिए तैयार है। अब मैं उसे अपलोड करूँगा। तो अपलोड करने के लिए देखिए, सबसे पहले आपको यूट्यूब में जाना है। यूट्यूब में जाकर यहाँ पर जो सर्च बार है इसमें क्लिक करके आपका जो वीडियो है उसका जो टाइटल आप सोच रहे हैं वो टाइटल यहाँ पर लिखने की कोशिश करें। जैसे ही दो चार वर्ड डालेंगे ऊपर ही ऊपर उसका टाइटल आ जाएगा। जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक हज़ार जो सब्सक्राइबर्स है ये जल्दी कैसे कंप्लीट करें, उससे संबंधित मेरा ये वीडियो है जो मैं अपलोड करना चाह रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर इंग्लिश में लिखता हूँ how to get hundred thousand subscribers, ठीक है। ये देखिए ये आ गया है। अब यहाँ पर ऊपर ही ऊपर जो टाइटल आया है इनमें से हम कोई भी टाइटल ले सकते हैं जो हमारे वीडियो से रिलेटेड है। देखिए इंस्टाग्राम का तो वीडियो बना ही नहीं है तो इंस्टा का तो लेना ही नहीं है हमें। और यहाँ पर देखिए ये यूट्यूब से संबंधित है तो इस पर क्लिक करना है। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर एड्रेस बार में आ जाएगा। इसको आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं या फिर लिख कर या याद करके भी वहाँ पर जब टाइटल डालेंगे टाइटल में डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसको हम कॉपी कर लेते हैं और वीडियो का टाइटल लगा देंगे। ये टाइटल में रख देंगे। एक बार आप चाहो तो इसको देखिए नीचे जो लिखे गए हैं इन टैग्स में से एक टैग, एक टाइटल और लेंगे और वो भी हम टाइटल में लगा देंगे। देखिए यहाँ पर मैं इनमें से कोई भी एक टाइटल और ले लूँगा। तो चलिए इसके लिए सबसे पहले हमें चैनल में जाना है और वीडियो को अपलोड करके मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आ गया और इस, इस पर यहाँ पर अपलोड पर क्लिक करते ही गैलरी ओपन हो गई है। गैलरी से मैं वो वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ जो वीडियो मेरा एडिट किया हुआ है। देखिए इसको जैसे ही सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आ गया है नेक्स्ट पर। अब यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पर क्लिक करते ही यहाँ पर टाइटल में हम उसको कॉपी कर देंगे, सेम ऐसा कैसा, इसमें हमें कोई परिवर्तन नहीं करना है। और यहाँ पर हम इस तरीके का ये सिंबल लगा देंगे। ये लगाने के बाद एक स्पेस देंगे और फिर दूसरा टाइटल यहाँ पर हम लिख सकते हैं जो हमने वहाँ पर देखा था। तो वहाँ पर अब वो हम वहाँ पर सीधा कॉपी नहीं कर सकते, इसलिए इसको अपलोड की कमांड दे देते हैं। अपलोड होना शुरू हो गया है। अब वाई टी स्टूडियो में जाकर एडिट करते समय हम दूसरा टाइटल हम इसमें डाल सकते हैं। देखिए दूसरा टाइटल फिर यहाँ से देख सकते हैं। अब एक टाइटल, एक तो हमने इंग्लिश में डाल दिया, दूसरा हम hindi में लिख सकते हैं। यहाँ पर जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ YouTube Channel, YouTube Channel के यहाँ पर मैं लिख देता हूँ यूट्यूब पर है वन थाउजेंड। ये देखिए इतना सा टाइप करते ही अब इसमें से आपका कीवर्ड देखना है। देखिए ये रहा यूट्यूब पे सस-, हज़ार सब्सक्राइबर्स कैसे करें, ठीक है। ये यहाँ पर ये टाइटल है, वीडियो से संबंधित है, तो इसको ले लेंगे। इस तरीके से सर्च करके यही टाइटल अगर कोई सर्च करेगा तो आपका वीडियो रन में ये टॉप पर आने की संभावना रहेगी। अब इसको वाई टी स्टूडियो में जाते हैं। ये देखिए वीडियो अपलोड हो रहा है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करके फिर यहाँ पर इस पर जो पेंसिल का सिंबल है इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करके वीडियो को एडिट करेंगे। अब यहाँ पर टाइटल वाले सेक्शन में जो टाइटल हमारा रह गया था उसका यहाँ पर दूसरा टाइटल हम यहाँ से एक स्पेस देके कॉपी पेस्ट कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर पेस्ट कर दिया। अब आगे आप चाहें तो यही सिंबल लगाकर आप अपने चैनल का नाम लिख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर लिख देता हूँ। इससे क्या होता है कि चैनल का नाम लगाकर कोई भी सर्च करता है तो आपका चैनल भी सर्च में बना रहता है। इस तरीके से यहाँ पर ये लिख दिया है। ये टाइटल हो गया है वीडियो का, इसमें मैं स्पेस दे देता हूँ। ये टाइटल कंप्लीट हो गया। अब आपको यही टैग में लगाते समय ये जो टाइटल आपने डाला है ऊपरी ऊपर का एक नंबर का, इसी को एक नंबर का टैग भी बनाना है। यहाँ से कॉपी कर लेंगे और टैग में डालकर यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, एंटर कर देंगे। ये टैग बन गया। अब दूसरा टैग जो आपने टाइटल में यहाँ पर डाला है, दूसरा टैग भी इसी को बनाना है, तो इसको यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं और कॉपी करने के बाद यहीं से वापस इसको टैग में पेस्ट कर देंगे। इस तरीके से ये जो टाइटल में डालते हैं वही टैग में एक दो नंबर पर ऐसे सेम डालें और उसके बाद में आप सेव कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर डालने के बाद आप जब वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में भी आपको विशेष ध्यान रखना है कि वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप ये ज़रूर लिख लिए कि इस वीडियो में आपने क्या बताया है। तो मैं यहाँ पर देखिए लिखता हूँ, देखिए यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में ऊपर ही ऊपर ये लाइन इस तरीके से आपको अपने वीडियो से संबंधित लिखनी है। इस वीडियो में बताया गया है कि YouTube Channel के हज़ार सब्सक्राइबर्स कैसे कंप्लीट करें या कैसे बढ़ाएँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कैसे कंप्लीट करें ही लिख देता हूँ। इस तरीके से डिस्क्रिप्शन में ऐसी लाइन आपके वीडियो से संबंधित लिखनी है और नीचे आपके जो भी डिस्क्रिप्शन में आप लिखना चाहो वो लिख सकते हैं और इसको सेव कर देंगे। अब इसके अन्य जो टैग्स आपको लगाने हैं उनमें से यूट्यूब में जब भी सर्च करते हैं अन्य इससे रिलेटेड जो टैग आ रहे हैं उन्हीं टैग्स को आप कॉपी करके यही टैग आपको लगाने हैं, ठीक है। इनको कॉपी करना है और ये टैग लगा देने हैं। इस तरीके से बढ़िया बढ़िया जो ऊपर ही ऊपर आते हैं वो सभी टैग आपको यहाँ पर इस वीडियो के टैग में डाल देने हैं। अब देखिए यहाँ पर ये 2020 है तो आप 21 चल रहा है, 21 लिख सकते हैं इस तरीके से और इसको सेव कर देंगे। ऐसे करके ये टैग कंप्लीट करें और उसके बाद में जब भी इस वीडियो को कोई टाइटल डाल के सर्च करेगा तो आपकी वीडियो अपलोड होने के, पब्लिक होने के बाद यहाँ पर जब सर्च में कोई भी सर्च करेगा तो ऊपर ही ऊपर एक दो नंबर पर आने की पूरी संभावना रहेगी। देखिए यहाँ पर इनमें से आपकी वीडियो दिखाने की संभावना रहेगी। तो इस तरीके से आपको अपनी video ko search में लाने के लिए अपलोड करते टाइम में इस तरीके से सेटिंग करनी है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thank you.